आज के भोग में मैंने बनाया है पुआ और बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है इस पुए की, जो कि बहुत ही यम्मी लगती है। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ लिया है दस बारह आलमंड और थोड़े से दो चम्मच ग्रेटेड कोकोनट, फ्रेश कोकोनट को ग्रेट करके लिया है मैंने। और इन सब का एक मिक्सचर तैयार कर लेंगे हम मिक्सर में डाल के। तो बहुत पतला फाइन पेस्ट नहीं चाहिए, ऐसा ही दरदरा चाहिए, इतना काफ़ी है। तो हम इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे अपनी पसंद का और भी कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। मैंने बस बादाम और कोकोनट लिया था। फिर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक छोटी चम्मच सौंफ। उसके बाद मैं ऐड करूँगी आधी छोटी चम्मच इलायची, कूटी हुई इलायची है ये, आप पाउडर भी ले सकते हो। फिर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी वन फोर्थ कप सूजी। तो ये पतली वाली सूजी है, आप वही लें। वन थर्ड कप शुगर, आप शुगर पाउडर या जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। फिर मैं ऐड करूँगी एक कप मैदा, आप मैदे की जगह पे गेहूँ का आटा भी ले सकते हो। और अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी, फिर मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक कप मलाई वाला दूध। और उसी कप में मैं आधा कप नॉर्मल पानी भी ऐड करूँगी यहाँ पे अब। और इन सबको अच्छे से मिला के बिना लम्स का एक घोल तैयार कर लेंगे हम। तो यहाँ पे दूध और पानी और लगेगा, पर एक बार में हमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो डेढ़ कप के लिक्विड से इस तरह की कंसिस्टेंसी हुई है, पर मैं यहाँ पे और आधा कप दूध ऐड करूँगी, क्योंकि हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए सोक करेंगे। तो रवा जो होता है वो पानी या दूध कुछ भी आप डालोगे तो वो सोखता है, तो इसलिए हमें यहाँ पे थोड़ी सी पतली कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी, इस तरह से बिल्कुल। तो अब हम इस बैटर को फाइव टू सिक्स आवर के लिए रेस्ट करने देंगे। मैंने रात में ही इसे तैयार कर लिया था और सुबह मैंने पुआ बनाया था। तो सुबह में आप देख सकते हो ये बैटर बहुत अच्छे से थिक हो चुका है। तो सूजी डालने के बाद वो सोखेगा ही, तो आप पानी की कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली रखिएगा जब आप बैटर बनाइएगा। बैटर बहुत गाढ़ा था, इसलिए मैंने यहाँ पे आधा कप पानी और ऐड किया और इन सबको अच्छे से मिला के अब हम पुआ बनाएंगे। तो मैंने यहाँ कढ़ाई में घी गरम कर लिया है। घी को अच्छे से गरम करेंगे हम, मीडियम टू हाई फ्लेम पे पूरी कुकिंग होगी। और इस तरह से छोटे-छोटे दो पुए का शेप में डाल दूँगी, वो खुद ही राउंड शेप में ले लेगा। आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप अच्छे से डालो उसमें बड़े वाले चम्मच से और ये धीरे-धीरे खुद ही ऊपर आ जाएगा। आप इसे, आपको इसको चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस साइड से इस तरह से आप उसके ऊपर तेल डालते रहें या फिर घी, जो भी आप यूज़ कर रहे हो।
तो थोड़ी देर में दोनों पुए खुद ही ऊपर आ जाएंगे, आप देख सकते हो बहुत ईजिली ये ऊपर आ गए। आपको कुछ भी एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे अलट पलट के हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देख सकते हो आप सेक चुका है। तो आज की रेसिपी कैसी लगी है कमेंट करके बताएं। फिर मिलती हूँ मैं कल आपसे नई वीडियो के साथ, नई भोग की रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।